अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Pavitra portal की आज आई हुई अपडेट्स के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जो आज 24 सितंबर 2021 की Pavitra portal website पर आई हुई अपडेट्स आप देख सकते हैं। वेबसाइट पर जाकर आप अ, अभी मैं आपको उर्दू में टोटल अपडेट्स के बारे में बतलाने वाला हूँ तफसील से। देखिए, सबसे पहला पॉइंट है कि Pavitra portal में जो दो नौ दो हज़ार इक्कीस को जो सूचना दी गई थी, जो इसके ऊपर नोटिफिकेशन आया था, उसमें जो 16 नंबर का नोटिफिकेशन था, उसके मुताबिक कुछ जो उम्मीदवार थे उन्होंने गलती से या फिर गैर समझ की वजह से, यानी कि वो पॉइंट को इन्फॉर्मेशन क्या पूछी गई है उस पॉइंट को समझ नहीं पाए, इस वजह से, या फिर गलती से नज़र चूकी ने वो स्वयं प्रमाण पत्र जो था उनका सेल्फ सर्टिफाई में जो था उन्होंने उनकी माहिती गलत भरी गई थी। पिछले दो साल से मुसलसल इसके ऊपर ऐसे उम्मीदवार रिक्वेस्ट कर रहे थे कि उन्हें अपने Pavitra portal में अपडेट करके उनसे हुई हुई गलतियों को, उनसे हो चुकी गलतियों को दुरुस्त करने का उन्हें मौका फराहम किया जाए। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए Pavitra portal में अपडेट करने की सुविधा 24 सितंबर 2021 यानी आज से 3 अक्टूबर 2021 तक दी गई है। 3 अक्टूबर तक इसमें अपडेट कर सकते हैं। अब कौन अपडेट कर सकता है, क्या-क्या अपडेट कर सकता है, ये सब चीज़ें हम आगे देखने वाले हैं। तो एक मुख्तसर में अगर मैं हर पॉइंट को नोट ना करते हुए आपको डिटेल सारी बातें बतला देता हूँ कि सबसे पहली बात तो ये है इसमें कि सिर्फ वो लोग जो लोग सर्टिफाई करना चाह रहे हैं वही सर्टिफाई करें जिनको ये पक्का यकीन है कि उनसे जो तो पिछले बार जब वो फॉर्म भर रहे थे Pavitra portal में उस वक्त उनसे गलतियां हो गई थी, तो ऐसे लोग ही अपना फॉर्म अनसर्टिफाई करें और वो फिर अपनी मालूमात को भरें। अनसर्टिफाई करने पर आपको आपका जो मोबाइल नंबर उस टाइम जब दिए थे आपने Pavitra portal पे फॉर्म भरते वक्त, उसके ऊपर ओटीपी जाएगा। वो ओटीपी डालने के बाद ही आप अपना फॉर्म अनसर्टिफाई कर सकते हैं। अब इस दरमियान जिन लोगों का मोबाइल नंबर वो चेंज हो चुका है, बंद हो चुका है या मोबाइल गुम हो चुका है, तो ऐसे लोग क्या कर सकते हैं? ऐसे लोग अपने डिस्ट्रिक्ट के प्राइमरी एजुकेशन ऑफिसर या सेकेंडरी एजुकेशन ऑफिसर यानी कि प्राथमिक शिक्षण अधिकारी या माध्यमिक शिक्षण अधिकारी के पास जाकर अपना फ़ोटो आइडेंटिटी दिखाकर उनसे मोबाइल नंबर चेंज करवाकर Pavitra portal पे ले सकते हैं और उसके बाद अगर वो चाहते हैं अपना फॉर्म अनसर्टिफाई करना तो वो उस फॉर्म को अनसर्टिफाई कर सकते हैं। आपका नया नंबर आने के बाद उस पर ओटीपी आ जाएगा उस पर और आप अपना फॉर्म अनसर्टिफाई कर सकते हैं। एक बात याद रखें, सभी को अनसर्टिफाई नहीं करना है। जिनको लगता है कि उनसे गलती हुई थी फॉर्म भरने में, फॉर्म में उनकी जो मालूमात थी वो उसमें कुछ प्रॉब्लम्स थी, उन लोगों को ही अंदर इसमें अनसर्टिफाई करके भरना चाहिए। क्यों? आगे उसकी वजह भी बतलाई गई है कि जो आपका सेल्फ सर्टिफाई है, इसके अंदर का कुछ जो भी आपको तांत्रिक सूचना की ज़रूरत पड़ेगी तो उसके लिए user manual for changes in self certification को आप देख लीजिए। यानी कि आप अनसर्टिफाई करने से पहले इस साइट पर जो दिया हुआ है मैनुअल, उसको अच्छी तरह से पढ़ लीजिए। उसके बाद कहा गया है कि जो उम्मीदवार सेल्फ सर्टिफाई में अन, उसको जो उम्मीदवार अपना जो सेल्फ सर्टिफाई फॉर्म है उसको अनसर्टिफाई अगर वो करता है तो उसके बाद उसको हर फॉर्म पर यानी हर एक जो ऑप्शन पर जाकर उसको अपडेट करना पड़ेगा, चाहे फिर वहाँ पर उसको करेक्शन करना हो या करेक्शन करना ना हो। जैसा कि अगर आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो आपको उसके अंदर कोई चेंजेस नहीं करना है, लेकिन आपने अनसर्टिफाई किया है इसलिए आपको वहाँ पर जाकर भी आपको अपडेट करके सर्टिफाई सर्टिफाई करना पड़ेगा। यानी एक एक ऑप्शन के ऊपर आपका हर ऑप्शन, जितने भी ऑप्शन वहाँ पर आपको खुले मिलेंगे, सब ऑप्शन पे आपको जाना होगा। ऐसा नहीं कि मुझे सिर्फ एक चीज़ अंदर सर्टिफाई करनी है, मैं उस चीज़ पर जाकर सर्टिफाई करूँगा और उसको उस उस चीज़ को जाकर चेंज करूँगा और फिर मैं सर्टिफाई कर दूंगा। ऐसा नहीं, आप जब अनसर्टिफाई कर रहे हैं तो एक एक चीज़ वापस से पूरी चीज़ें आपको दोबारा भरनी पड़ रही है। अब आगे देखते हैं। अब आप सर आंसर जो भी आपकी चीज़ें हैं वो चेंज कर लेने के बाद अब ये जो चीज़ें हैं इसकी सहूलत आपको, इसका बेनिफिट पिछली जो सिलेक्शन लिस्ट लग चुकी है उसमें नहीं मिलेगा और ना ही आपको इसका हक हासिल रहेगा कि आप उसके ऊपर ये दावा कर सके कि हम किसी फॉर एग्जांपल को, कोई जो है तो एक कास्ट कैटेगरी में है, ऐसा समझ लेते थे ओबीसी में कोई है, कहीं पर उसका सिलेक्शन जो है तो किसी वजह से चेंजेस की वजह से रहा गया था, अब उसने अपनी चेंजेस किए हैं, वहाँ पर कैंडिडेट एक, एक 110 नंबर वाला कैंडिडेट लग गया है, अब इसके नंबर 115 है, तो अब इसने अब अपडेट किया है अपना कास्ट उसमें तो इसकी बिना पर उसको उस 110 नंबर वाले की जगह पर वो दावा नहीं कर सकता कि यहाँ मैं लग सकता था, यहाँ मैं लगूँगा, यहाँ पर मुझे चांस दिया जाए। ये जो भी चेंजेस होंगे, ये चेंजेस का सब बेनिफिट्स आपको यहाँ से आगे मिलने वाला है। यहाँ से आगे अगर जो यादी लगेंगी भर्ती की, उसमें मिलेगा। इवन अभी जो 22 तारीख को सॉरी अभी जो 2 सितंबर को इंटर विथ इंटरव्यू की पहली लिस्ट लगी है, उसके अंदर भी आपको इसका कोई भी बेनिफिट नहीं मिलने वाला है। और यहाँ पर फिर आपको बेनिफिट कौन सा मिलेगा, क्या मिलेगा, तो ये चीज़ें भी आगे क्लियर कहे गई है कि उम्मीदवारकडून गैरसमजुतीने चुकीने स्व प्रमाणपत्र चुकीची माहिती भरलेली असल्यामुळे योग्य बदल करण्याची सुविधा देण्यात असली तरी पदभरती ही सन दोन हजार सतरामधील टेटसाठी अर्ज करण्यासाठी शेवटची दिनांक दो हाँ देखिए यहाँ पर कहा गया है कि आपको यहाँ पर अपडेट करने का मौका दिया गया है। उसके बावजूद आपकी जो लास्ट एजुकेशन क्वालिफिकेशन मान्य की जा रही है, वो 22 नवंबर 2017 की ही की जा रही है। यानी कि यहाँ पर आप इस किसी भी भ्रम में ना रहें कि अब आपको अपलोड करने का मौका मिला है तो अब ख़ास तौर से हमारे उर्दू मीडियम के कैंडिडेट इस पर ध्यान दें, क्योंकि बहुत दिनों से वो डिमांड्स कर रहे हैं अपडेट के लिए तो वो ये ना समझ ले कि ये अपडेट में उन्हें महा T T C T T बाद की पासिंग का जो तो चांस या मौका मिल गया है। अगर वो बात का अंदर अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस के महा T T C T T pass की अगर वो एंट्री अपने टेट के Pavitra portal में अभी करा भी ले तो इसका बेनिफिट उन्हें कुछ भी नहीं मिलने वाला, इस भर्ती में कुछ भी भर्ती में नहीं मिलने वाला। आपको कौन सी गलतियों की दुरुस्ती करना है? आपको उन्हीं गलतियों की दुरुस्ती करना है जो 22 नवंबर 2017 के पहले की जो थी कि आपका कास्ट सर्टिफिकेट हो गया, आपका कुछ नंबर हो गया है, कोई एजुकेशन क्वालिफिकेशन के नंबर, कोई टेट के नंबर, इस तरह के। उस दो नवंबर 22 नवंबर 2017 के बाद की कोई भी अपडेट आपकी एजुकेशन रहो, आप जब बीए थे, आप बीएड कर चुके हो, एमए कर चुके हो, या फिर आपकी जो तो टीटी तब पास नहीं थे लेकिन आपने बाद में महा टीटी सीटीटी पास किया हो, ये किसी भी चीज़ का बेनिफिट आपको इस भर्ती में नहीं मिलने वाला है। पॉइंट नंबर 10 में ये क्लियर क्लियर साफ साफ कह दिया है। तो फिर ये अपडेट करके क्या फ़ायदा, कुछ पूछेंगे कि अपडेट का चांस क्यों दिया है। अपडेट का चांस इसलिए दिया है कि आपकी 22 ग्यारह 2017 के पहले की जो भी इंफॉर्मेशन है उसमें कुछ करेक्शन करना है, तो वो करेक्शन करने के लिए आपको ये अपडेट का मौका दिया गया है। ठीक है, और इस तरह से फिर लास्ट में कैंडिडेट ने हर चीज़ को जिसने अपना सेल्फ सर्टिफाई सर्टिफिकेट को अनसर्टिफाई किया था, उसने चाहिए कि आखिर में अपने सभी चीज़ों को अपडेट करके अपना फॉर्म सर्टिफाई करें और उसकी प्रिंट निकाल कर उसको अपने पास महफूज रखें, उसको सेव करके रखें, उसकी प्रिंट निकाल के ले लें। ठीक है, मैं समझता हूँ मुख्तसरन में मैंने सभी चीज़ों को आपको अच्छे से समझा दिया है। आपके जो डाउट्स है वो क्लियर हो चुके हैं और आपकी सभी इन्फॉर्मेशन आपको इससे मिल चुकी होंगी। आगे जो भी अपडेट्स आएंगी वो हम इंशाल्लाह आपको इस चैनल के थ्रू उर्दू में आप तक पहुंचाने की कोशिश करते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब तक सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर क्लिक कर ले।